जय माता दी भक्तों, आज का जो वीडियो है ये टॉपिक्स आप समझ चुके होंगे। कुछ ऐसी चीज़ें मैं बताने जा रहा हूँ जो आप अपने पास अगर रख लेते हो या अपने पर्स में, जब आप पैसे जहाँ रखते हो, अपने एटीएम जहाँ रखते हो, अपने कार्ड जहाँ रखते हो, अगर वहाँ पर भी आप ये चीज़ों को रख लोगे ना, मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ, गारंटी मतलब गारंटी दे रहा हूँ, माँ लक्ष्मी ना आपके साथ साथ चलेगी। माँ लक्ष्मी की अपरंपार कृपा रहेगी, माँ लक्ष्मी का स्थिर वास हो जाएगा। कभी माँ लक्ष्मी आपके घर में जाने का नाम ही नहीं लेगी, सिर्फ आएगी आएगी और आएगी। और जब माँ लक्ष्मी आती है ना तो बहुत सुंदर लगती है, बहुत सुंदर मतलब अति सुंदर। क्योंकि धन, जो हम कहते हैं कि माँ लक्ष्मी धन की देवी है, ऐश्वर्य की देवी है, वैभव की देवी है, तो फिर अगर वो सब हमारे पास हो तो ज़िंदगी में फिर तो कोई कष्ट ही नहीं है, फिर कोई दुख ही नहीं है। और दुख आता भी है तो अगर धन संपदा से भरपूर हो और परिपूर्ण हो तो फिर तो कोई संकट परेशानी का डर ही नहीं है ना। सही बोल रहा हूँ ना मैं? तो आज का जो वीडियो है ना इसी चीज़ को लेकर है। अगर मैं जिस तरीके से विधि विधान से आपको चीज़ें बता रहा हूँ या अपने वीडियोस में बताता हूँ, अगर आप उस चीज़ को करते हो तरीके से, बताई हुई विद्या से, बताए हुए ज्ञान से अगर करते हो ना, मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ आपको हंड्रेड परसेंट उस चीज़ का रिजल्ट मिलेगा। तो जब मैं बात कर रहा हूँ माँ लक्ष्मी की, तो हम सबको पता है कि माँ लक्ष्मी धन की देवी है और ज्योतिष और वास्तुशास्त्र के अनुसार धन लाभ के लिए कई ऐसे उपाय बताए गए हैं जो वास्तुशास्त्र के अनुसार पर्स या जेब में कुछ चीज़ें रखने से माँ लक्ष्मी की अपरंपार कृपा बरसती है। मान्यता है कि अगर कोई माँ लक्ष्मी की कृपा पाना चाहता है तो उसे अपने पर्स या जेब में कुछ चीज़ों को रखना शुरू कर देना चाहिए। कहा जाता है कि ऐसा करने से पर्स या जेब कभी खाली नहीं रहती। इसके अलावा वास्तुशास्त्र के जानकार ये भी कहते हैं कि 10 चीज़ें जो होती हैं, कि 10 चीज़ें में से किसी भी एक को आप अपनी पर्स या जेब में रखने पर माँ लक्ष्मी का भरपूर आशीर्वाद मिलता है, जिसके परिणाम स्वरूप कर्ज जैसी समस्या से से भी जल्दी से जल्दी आपको छुटकारा मिल जाता है। आपको जो संकट परेशानी है धन संपदा को लेकर, उससे आपका छुटकारा हो जाता है। और वास्तुशास्त्र के अनुसार बताते हैं कि पर्स या जेब में किन दस चीज़ों को रखना चाहिए जिससे आप पे माँ लक्ष्मी की अपरंपार कृपा बनी रहे। साथ ही धन की तिजोरी या पर्स हमेशा भरा रहता है। कभी आपका ना धन, कभी आपका जो जेब है खाली नहीं होगी, कभी आपका पैसा फालतू चीज़ों में नहीं जाएगा, रोग दोषों में नहीं जाएगा। अगर माँ लक्ष्मी आपके साथ है, माँ लक्ष्मी आपसे प्रसन्न है ना, तो आपको ज़िंदगी में कभी कोई ठोकर नहीं लग सकती, ज़िंदगी में कोई कठिनाइयाँ नहीं आ सकती और ज़िंदगी में कोई संकट नहीं आ सकता। क्योंकि धन एक ऐसी चीज़ है, आजकल कलयुग में सब कुछ खरीदा जा सकता है, तो आप लोग समझ रहे हो, वीडियो बनाने का माध्यम यह है कि आपकी जेब खाली नहीं होनी चाहिए। और आइए जानते हैं सबसे पहली वो कौन सी चीज़ है जिसे रखने से माँ लक्ष्मी का अपरंपार आशीर्वाद आप ले सकते हो। सबसे पहली चीज़ है चांदी का सिक्का। अगर मैं शास्त्र को देखूं तो क्या है, माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए जो उपाय है उसमें से एक खास वस्तु जो नियम के मुताबिक पर्स में चांदी का सिक्का यानी कि सिल्वर कॉइन रखने से आर्थिक स्थिति मजबूत होती है। और साथ ही साथ वास्तु नियम के मुताबिक इस सिक्के को पहले माँ लक्ष्मी को अर्पित करें किसी भी शुक्रवार को, उसके बाद अपनी पर्स में रख लें और ऐसा करने से आपको बहुत जल्दी ही आर्थिक स्थिति में सुधार नजर आने लग जाएगा। अब इसके लिए क्या करना है ना, किसी भी शुक्ल पक्ष के पहले शुक्रवार को आप माँ लक्ष्मी का आरती कीजिए, पाठ कीजिए, उनका धूप दीप कीजिए, उनको गुलाब की अगरबत्ती, धूप और इत्र लगाइए। उसके बाद इस सिक्के में भी उस तरीके से पूजन कीजिए, हल्दी कुमकुम लगा के, धूप दीप दिखा के, घी का दीपक जलाइए। मौली धागे का जो लाल धागा पीला धागा होता है वो आपको दीपक जलाना है, उससे उसकी पूजा पाठ करके, आरती करके, माँ लक्ष्मी का ध्यान करके, उनसे विनती करके कि हे माँ लक्ष्मी, मैं आपका आह्वान करता हूँ और आपसे मैं यही विनती करता हूँ कि आपका मेरे घर में स्थिर वास हो जाए नारायण संग, क्योंकि माँ लक्ष्मी बिना नारायण के कहीं नहीं चलती, तो नारायण भगवान साथ में होंगे तो माँ लक्ष्मी की अपरंपार कृपा और भी दुगनी तिगनी हो जाएगी। तो आपको ये विनती करनी है, आपको उनसे बोलना है और फिर उस सिक्के की, चांदी का सिक्का जो आपके पास है उसको भी यही आपसे विनती करनी है कि भैया इस सिक्के पे भी माँ अपना आशीर्वाद दीजिए ताकि मेरे जेब में या मेरे घर पे कभी अन्न और धन की कमी ना आए और दिन दुगनी रात चौगनी की तरक्की हो जाए। ऐसा बोल के आप उसे पर्स में, तिजोरी में जहाँ रखना चाहो रख सकते हो, शुक्ल पक्ष के पहले शुक्रवार को। अगली जो चीज़ है वो है कौड़ी। कौड़ी के बारे में वैसे तो सभी लोग जानते होंगे, तो किसी भी पूजा स्टोर में या ऑनलाइन आपका किसी भी वेबसाइट में आप इसको मंगा सकते हो। और ये माँ लक्ष्मी को बहुत प्रिय हैं। और अगर आप सात कौड़ियों को अपनी पर्स में रखने लग जाते हैं तो आपकी जो आर्थिक तंगी है, यानी कि पैसों से लेकर कोई भी समस्या है या पैसा आ ही नहीं रहा है या टिकता ही नहीं है, रोगों में दोषों में जा रहा है, तो वो टिकने लग जाएगा, उसमें सुधार आ जाएगा। इसके अलावा ऐसा करने से घर में माँ लक्ष्मी का आगमन होता है और उनकी विशेष जो कृपा होती है वो प्राप्त रहती है, वो प्राप्त आपको होने लग जाएगी। ठीक है, तो आपको क्या करना है, सात कौड़ियाँ किसी भी, आपको ये कोई भी काम, जब माँ लक्ष्मी का नाम आप ले रहे हो तो शुक्ल पक्ष के पहले शुक्रवार पे आप इनमें से कोई भी एक चीज़ रख लो, उपाय कर लो, आपको फल मिलेगा, अच्छा फल मिलेगा, इसकी मैं गारंटी देता हूँ। अब अगला जो है वो है श्री यंत्र।
जो श्री यंत्र होता है वो माँ लक्ष्मी का प्रतीक माना गया है। मान्यता है कि श्री यंत्र को पर्स में रखने से जीवन में पॉजिटिव यानी सकारात्मक एनर्जी का, सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। कहा जाता है श्री यंत्र के इस उपाय से आर्थिक उन्नति भी होती है। इसके अलावा माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद भी प्राप्त होता है। अब अगली जो चीज़ है वो है गोमती चक्र। गोमती चक्र भी आपको किसी भी ऑनलाइन स्टोर पे मिल जाएंगे, ऑनलाइन जो आप मंगाते हैं, शॉपिंग करते हैं उस पे मिल जाएंगे, या फिर किसी भी पूजा स्टोर में जहाँ पूजा का सामान मिलता है वहाँ पर भी ईजिली आपको गोमती चक्र मिल जाएंगे। गोमती चक्र गोल रंग, गोल होते हैं, ठीक है, उसमें अंदर से एक आकार बना रहता है, थोड़ा सा काला काला धब्बे बने रहते हैं, उसे हम गोमती चक्र बोलते हैं। गोमती चक्र को माँ लक्ष्मी की प्रिय वस्तुओं में से एक माना गया है, ठीक है। अगर हम शास्त्रों को देखें तो उसके मुताबिक भी बताया गया है कि गोमती चक्र को पर्स में रखने से आर्थिक स्थिति में सुधार होने लग जाता है, साथ ही साथ कर्ज से भी मुक्ति मिलती है। तो अगर आपके ऊपर कर्जा बहुत है, वो उसका निकलने का समाधान नहीं मिल रहा है, रास्ते नहीं खुल रहे, तो आप क्या करो ना, गोमती चक्र को धारण कर लो किसी भी शुक्ल पक्ष के पहले शुक्रवार को, या फिर गोमती चक्र अपने पास रख लो। उसे गंगा जल में 24 घंटे ना, जैसे शुक्ल पक्ष का शुक्रवार है दूसरे दिन, तो उससे एक दिन पहले यानी कि बृहस्पतिवार को माँ लक्ष्मी नारायण संग उनका ध्यान करते हुए एक कांच की कटोरी में जितन गोमती चक्र अपने 2 या 5 आप रख सकते हो, और जितना पर्स में आप रख सकते हो उतना रख लो, मतलब 2 या 5 रखना सफिशेंट है, ठीक है। उसको 24 घंटे के लिए गंगा जल में भिगो दो, फिर वो जल को आप घर के बाहर किसी भी पेड़ पौधे में डाल दो, और उस गोमती चक्र को फिर आप अपने पर्स में या तिजोरी में या जहाँ पर आपकी धन संपदा का आगमन होता है या धन रखते हो वहाँ रख लो। आप देखोगे आपकी धीरे धीरे ना कर्ज से आपको मुक्ति मिलने लग जाएगी, रास्ते खुलने लग जाएंगे। अब अगली जो चीज़ है वो है अक्षत। यज्ञ, धार्मिक अनुष्ठान या भगवान को अर्पित किए अक्षत, अक्षत मतलब बिना टूटे हुए चावल जो होते हैं, इनका क्या करना है ना, 21 दानों को यानी कि 21 जो दाने हैं चावल के, अक्षत के, पर्स में रखने से देवी देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त होता है। मान्यता ये भी है, मान्यता अनुसार अगर देखा जाए, ऐसा करने से पहले चावल के 21 दानों को लेकर माँ लक्ष्मी को अर्पित करें। इसके बाद उसे किसी चीज़ में बांधकर अपने पर्स में रख ले। किसी चीज़ मतलब लाल कपड़े में या कोई वैसी हल्के से लाल कागज़ में आप बांध सक रख सकते हो, पुड़िया बना के। माना जाता है कि ऐसा करने से माँ लक्ष्मी की धन वर्षा करती है, माँ लक्ष्मी खुश होती है, प्रसन्न होती है। और चावल हमारे धार्मिक शास्त्रों में बहुत पवित्र बताए गए हैं। हर पूजा उसमें किसी भी शादी ब्याह में जब चावलों का कितना प्रतीक होता है, कितना उसका यूज़ होता है, वो इसलिए कि धन धान्य से भरपूर रहें, कभी किसी अन्न और धन की कमी ना आए। तो ये जो चीज़ है वो है अक्षत यानी कि चावल। अब अगली जो चीज़ है वो है बड़े बुज़ुर्गों से मिले पैसे। अक्सर परिवार के बड़े बुज़ुर्ग आशीर्वाद के तौर पर कुछ पैसे देते हैं। कहा भी जाता है कि बड़े बुज़ुर्ग की तरफ से आशीष के तौर पर मिले पैसे बहुत संभाल कर रखने चाहिए। अगर शास्त्रों को देखें, शास्त्र बताते हैं कि ये जो चीज़ है ना, ऐसा करने से आर्थिक तंगी का सामना नहीं करना पड़ता। यानी कि आपके बड़े बुजुर्ग दादा दादी नाना नानी आपको प्यार से कोई पैसा दे रहे हैं, उस पैसे को ना उसमें से जैसे अगर आपको सौ रुपये दिए तो दस रुपये, पूरा सौ रुपये अगर संभाल सकते हो सौ रुपये संभालो, दस रुपये दिए हैं तो दस रुपये आशीर्वाद स्वरूप उनके पैर वैर छू के उसको हमेशा के लिए परमानेंट पर्स में एक फिक्स जगह बना दो, उसको खर्चो मत। देखो आपका पर्स कभी खाली नहीं रहेगा, क्योंकि आशीष इतना मिलेगा, आशीर्वाद इतना मिलेगा कि चिंता की कोई बात ही नहीं। अब अगला जो चीज़ है वो है एक रुपये का नोट। क्या होता है, पर्स में हर व्यक्ति को एक रुपये का नोट रखना चाहिए, साथ ही इसे कभी खर्च नहीं करना चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से धन का आकर्षण बढ़ता है, जिससे जीवन में धन से जुड़ी समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ता। आपने देखा होगा पहले के जो लोग होते थे ना, अपने पर्स में एक रुपये या पाँच रुपये कुछ ना कुछ ऐसे नोट आपको दिखते होंगे, एक ट्रांसपेरेंट पन्नी सी होती थी पर्स में लगी हुई, उसमें देख सकते थे आप, है ना। तो ये ऐसा रखना चाहिए, इससे धन का भी कमी नहीं होती आपके जीवन में। अब आगे जो मैं बताने जा रहा हूँ उससे पहले आप सभी भक्तों से निवेदन है, आपके जीवन में अगर कोई संकट परेशानी चल रही है, जगह जगह चौकी दरबार जा जाके थक चुके हो, निवारण नहीं मिल रहा है, कुंडली बनवानी है, दिखवानी, कोई महादशा है, दोष है, कोई गुरु दीक्षा लेनी है, कोई साधना सिद्धि के बारे में जानकारी चाहिए, या फिर आपका कर्जा उधारी बहुत हो गया है, शादी का कोई परेशानी है या किसी नौकरी की परेशानी है, बाहर देश जाने की परेशानी है, आपको क्या करना है ना, मेरी Instagram ID, Facebook ID, Pinterest ID, YouTube ID और ये समस्त आइडिया जो है ये एक ही नाम से है। ये जो नीचे नाम दिख रहा है officialdevibhagwatishakti, इस नाम से आप मेरे को खोज सकते हो उसमें, और मैसेज करना है अपॉइंटमेंट लिख के। अपॉइंटमेंट लिखने के बाद आपको रिप्लाई दिया जाएगा। आपको क्या करना है, एक छोटी सी अमाउंट पे करने के बाद आपके पास दो ऑप्शन होते हैं, मैसेज में बात करने का या फिर इंस्टा कॉल पे बात करने का। दोनों में से जो ऑप्शन आप लोगे उसकी छोटी सी अमाउंट पे करने के बाद आपको एक समय दिया जाएगा और समय के आधार पर आपको ऑनलाइन रहना है, और ऑनलाइन रहने के बाद आपके सवाल सुने जाएंगे, समझे जाएंगे, उसके आधार पर आपको उपाय और सोल्यूशन दिया जाएगा। हंड्रेड परसेंट आपकी सहायता करी जाएगी जब तक पॉसिबल हो सकता है, जब तक आपको सेटिस्फैक्शन ना हो, ठीक है। अगला जो उपाय है वो है maa laxmi ko अगर आपको प्राप्त करना है, माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद चाहिए, पीपल का पत्ता। सनातन धर्म की मान्यताओं के अनुसार पीपल के पत्ते में भगवान का वास होता है। यही वजह है कि लोग इसमें जल देते हैं और इसकी पूजा करते हैं। कहा जाता है कि पीपल का एक पत्ता लेकर उसे गंगा जल से शुद्ध करने के बाद पर्स में रखने से आर्थिक स्थिति में सुधार होता है, साथ ही साथ देवी देवताओं की कृपा भी प्राप्त होती है। कितनी अच्छी बात है। माँ लक्ष्मी की तस्वीर, आखिरी जो चीज़ बताने जा रहा हूँ, माँ लक्ष्मी की तस्वीर। हिंदू धर्म शास्त्रों में माँ लक्ष्मी की जो प्रतिमा है, माँ लक्ष्मी जो है वो धन की देवी के रूप में स्वीकार किया गया है। मान्यता है कि माँ लक्ष्मी की कृपा के बिना किसी के जीवन में आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं हो सकती। ऐसे में माँ लक्ष्मी की एक छोटी सी तस्वीर या फोटो कागज़ की बनी आप पर्स में रखने से आपकी आर्थिक संपन्नता आती है आपके उस जीवन में, और इसके अलावा कर्ज से भी छुटकारा मिलता है। तो माँ लक्ष्मी की कृपा अगर आपको प्राप्त करनी है और आपके जीवन में माँ लक्ष्मी का आगमन नहीं हो रहा है या कोई ना कोई संकट परेशानी हो रही है, तुरंत इनमें से कोई चीज़ रख लो अपने जेब में या अपने घर पे, आपको फ़ायदा मिलेगा, आपको चेंजेस लगेंगे। बताया मैंने शुक्ल पक्ष के पहले शुक्रवार को आपको ये कार्य करना है।
इसके अलावा वीडियो पसंद आया ना, जय माता दी, जय महालक्ष्मी लिख के कमेंट कर दें। बाकी परेशानी है तो तुरंत अपॉइंटमेंट ले ले, दरबार से जुड़े रहें। सभी भक्तों को जय माता दी, जय माँ डाट काली।